नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। Rahul Gandhi जहां जाए और वहां बवाल ना हो, Rahul Gandhi की फजीहत ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। Rahul Gandhi चुनाव प्रचार के लिए Telangana पहुंचे हैं, पर Telangana में Rahul Gandhi के खिलाफ लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है। Rahul Gandhi पर मासूम बच्चों की हत्या का आरोप लगा है। जगह-जगह Telangana की सड़कों पर Rahul Gandhi के खिलाफ पोस्टर लगाए गए हैं। तो पोस्टर युद्ध क्या है वो बताएंगे आपको, पर Rahul Gandhi की मुसीबत कहीं से भी कम होती नजर नहीं आ रही है। एक बार फिर से Rahul Gandhi की शिकायत चुनाव आयोग से की गई है। Rahul Gandhi के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को निलंबित करने की मांग की गई है। मतलब अब खतरा Rahul Gandhi के अकाउंट पर मंडरा रहा है, जिनके जरिए वो राजनीति करते हैं। तो आज इन्हीं मुद्दों पर चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
Rahul Gandhi Telangana पहुंचे हैं, क्या कुछ मकसद है Rahul Gandhi का और क्या इससे Congress पार्टी को फायदा होगा?
Congress पार्टी को जो फायदा होने की स्थिति नजर आ रही थी, क्योंकि वहां बीआरएस की सरकार है, केसीआर करप्ट मुख्यमंत्रियों में से एक है और Congress दूसरे नंबर की पार्टी वहां रही है।
जी,
तीसरे नंबर पर भारतीय जनता पार्टी हो या टीडीपी हो, लेकिन इन दोनों के बीच टक्कर देखने को मिल रही थी।
हम्म।
हुआ क्या कि अचानक से Rahul Gandhi का दौरा वहां बढ़ा, क्योंकि Rahul Gandhi वह व्यक्ति हैं जो क्रेडिट चाहते हैं, जो मेहनत वो नहीं कर पाए हैं। वो हर जगह पर क्रेडिट लेने की होड़ में रहेंगे। जैसे कर्नाटक चुनाव में Rahul Gandhi की एक्टिविटी बढ़ी, हिमाचल प्रदेश के चुनाव में राहुल की एक्टिविटी नहीं थी, गुजरात में राहुल की एक्टिविटी नहीं थी, क्योंकि इन दोनों जगह पर उनको पहले से लग रहा था कि चुनाव हार जाएंगे। हालांकि हिमाचल प्रदेश में कुछ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बगावत के कारण भाजपा की हार हो गई छोटे से मार्जिन पर, तो Rahul Gandhi को लगा हमें जाना चाहिए था।
हम्म।
गुजरात में तो संतोष हुआ कि हम नहीं गए थे, इसलिए हमारे ऊपर ज्यादा आरोप नहीं लगा कि आपके जाने के कारण चुनाव हार गई है Congress पार्टी। लेकिन दूसरे तरफ अगर देखें तो ये जो चुनाव हो रहे हैं पांच राज्यों में, मिजोरम में एक दिन के लिए गए थे एक दौरे पर, लेकिन मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में कुछ ज्यादा दौरा किया।
हम्म।
सबसे ज्यादा दौरा किया तो Telangana में और सबसे कम राजस्थान में।
जी।
राजस्थान में तो सितंबर के बाद से गायब ही हो गए थे, उस समय चुनाव की सुगबुगाहट नहीं थी, लेकिन अचानक से प्रकट हुए कब? जबकि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव खत्म हो गया, सत्रह तारीख के बाद थे, तिरपन चौवन दिनों के बाद अचानक से प्रकट हुए अपनी मां के साथ।
हम्म।
अब Telangana की स्थिति है, Telangana वो बार-बार क्यों जा रहे थे? इसलिए कि उनको लग रहा था कि अब केसीआर के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी भी है, भ्रष्टाचार के आरोप तो लगे हैं, केसीआर जिस तरीके से पिछले एक सालों से बौखला रहे थे, उसके पीछे का रीजन था भारतीय जनता पार्टी का वहां पर बढ़ता आधार। इसलिए जो भारतीय जनता पार्टी के साथ कई मुद्दों पर पार्लियामेंट में कम से कम बिल का सपोर्ट करते थे, अचानक से मोदी विरोधी खेमे में चले गए थे केसीआर।
जी।
लेकिन Congress वहां पर देख रही थी कि एंटी इनकम्बेंसी का फायदा Congress को मिल जाए। Rahul Gandhi का इस्तेमाल शुरू हुआ और उसके बाद धीरे धीरे स्थितियां बदली।
हम्म।
Rahul Gandhi ने पहले क्या किया? सबसे पहले Rahul Gandhi ने असदुद्दीन ओवैसी को टारगेट किया, केसीआर के साथ जोड़ा और इन दोनों को भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ा। वहां पर एक तरीके से हंगामा खड़ा हुआ कि ये Rahul Gandhi ये समझ नहीं पाता कि ओवैसी और भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल उत्तर और दक्षिण है। एक जो पूरी तरीके से सांप्रदायिक पार्टी असदुद्दीन ओवैसी की, जो कि सिर्फ मुसलमानों की बात करता है, जिसका भाई अकबरुद्दीन ओवैसी अभी एक केस दर्ज हुआ है जिसके ऊपर, क्योंकि वो रैली कर रहा था और उस रैली के दौरान एक पुलिस वाले आकर बोला कि 10 बजने वाले हैं, अभी 5 मिनट का समय बचा है, तो आप बाइंड अप कर लीजिए अपने भाषण को। इस पर वो गुस्सा हो गया और उसके बाद चिल्ला चिल्लाकर उस पुलिस वाले को औकात बताने लगा कि यहां पर तुम हमसे बात ऐसे नहीं कर सकते, यहां जो लोग हमारे समर्थक खड़े हैं वो सारे तुम्हें दौड़ा दौड़ा कर पीटेंगे। केस दर्ज हुआ है उसके ऊपर, क्योंकि ये मुसलमानों की सभा थी और ये जो हिंदुस्तान में कम्युनिटी है, मुस्लिम वर्ग है, वो अभी तक इसलिए बदनाम है कि ये जाहिलियत की सीमाएं पार कर चुका है। जब भी प्रदर्शन, हंगामा, धमाका या फिर हिंसात्मक प्रदर्शन, ये हर जगह पर मुसलमानों ने किया, जिसके कारण लोग इस बात को समझते हैं कि जहां 2000 1000 मुस्लिम जुट गए वहां पर हो सकता है कि किसी भी स्थिति तक ये जा सकता है।
जी।
तो इसलिए Rahul Gandhi ने ओवैसी और भारतीय जनता पार्टी के टाई अप की बात कर ली। अब वहां पर हिंदुओं के अंदर ये जो ओवैसी के प्रति नफरत है, यही कारण है कि हैदराबाद के अंदर जो पिछले दिनों ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव हुआ था, उसमें भारतीय जनता पार्टी कहां से कहां पहुंच गई, दूसरे नंबर की पार्टी, हालांकि पहले नंबर पर केसीआर की पार्टी रही, लेकिन फिर भी जीत हुई।
हम्म।
अब Rahul Gandhi ने जो जो मुद्दे उठाए, चाहे ओवैसी का या केसीआर का, केसीआर की बात करते हुए इन्होंने करप्शन के आरोप लगाए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ आप बात कर रहे हो टाई अप की, जो केसीआर के भ्रष्टाचार के खिलाफ अमित शाह भी वहां पर एक्शन ले रहे हैं, मोदी भी बार बार कह रहे हैं ये परिवारवादी पार्टियों को उखाड़ फेंको जो कि हिंदुस्तान के लिए कलंक है।
जी।
तो वो Rahul Gandhi पहले मुद्दों पर घिरे वहां पर, उसके बाद वहां पर अचानक से एक विस्फोट हुआ और विस्फोट हुआ Congress को लेकर कि Congress यहां कर क्या रही है। जो Congress पार्टी जिस समय Telangana की मांग चल रही थी वो अड़ी हुई थी आंध्र प्रदेश के अंदर भी और केंद्र में भी, दोनों जगह पर Congress की ही सरकार थी।
हम्म।
केंद्र में यूपीए और आंध्र प्रदेश में Congress की सरकार। ये वाई एस आर रेड्डी और उसके बाद किरण कुमार रेड्डी, ये जो मुख्यमंत्री रहे Congress के, इन लोगों ने उस समय क्या किया? एक सामान्य तरीके है कि प्रदर्शन हो रहा है और युवा अगर पूरी तरीके से एग्रेसिव है तो उसको शांत करने की व्यवस्था होनी चाहिए।
जी।
ऐसा नहीं कि उसे मरने के लिए छोड़ दो। वहां पर आंदोलन चल रहा था, केसीआर यहां पर भूख हड़ताल भी कर रहे थे, लेकिन Congress टच फेमस नहीं हो रही थी। वो नेगोशिएशन का वो तरीका Congress के पास डेवलप नहीं था, इसलिए कई युवाओं ने आत्मदाह किया, कुछ लोगों की गोलियों से मौत हुई।
जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं, जो आप समझा रहे हैं, उसको लेकर ही आज Rahul Gandhi को विरोध का सामना करना पड़ा है। तस्वीरें आई हैं, जरा वो अपने दर्शकों को दिखाते हैं। तो Rahul Gandhi Telangana पहुंचे जरूर हैं चुनाव प्रचार के लिए, पर Telangana में Rahul Gandhi के खिलाफ किस हद तक विद्रोह हो गया है जरा वो देखिए। Nizamabad और बोधन, जहां चुनावी जनसभा करने Rahul Gandhi पहुंचे, इन दोनों ही जगह Rahul Gandhi की फोटो के साथ Congress के खिलाफ बयान वाले पोस्टर लगाए गए। जिन पोस्टरों को लगाया गया है उनमें Rahul Gandhi की तस्वीर के साथ लिखा गया है कि Congress पार्टी ने हमारे बच्चों की हत्या की और उसे माफी मांगनी चाहिए। कर्नाटक के बल्लारी में जीन्स बनाने वाले उद्योगों के लिए बिजली कटौती का मसला भी पोस्टरों के जरिए उठाया गया है। इतना ज्यादा लोगों का गुस्सा फूट पड़ा है, Rahul Gandhi को विरोध का सामना करना पड़ रहा है। इससे तो नुकसान ही हो जाएगा Congress पार्टी को।
Congress को नुकसान हो चुका है और Rahul Gandhi के खिलाफ बोलने का मतलब है कि Congress पार्टी कौन है। Congress पार्टी में कई नेता हैं, डिसीजन मेकर कौन है। शुरुआती दौर से अगर देखें 1947 के बाद से, तो Congress पार्टी के अंदर डिसीजन मेकर हमेशा गांधी नेहरू परिवार के लोग रहे हैं।
हम्म।
नेहरू के बाद इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, संजय गांधी, उसके साथ ही जब सोनिया गांधी राजनीति में नहीं थी, जब इन्होंने कहा कि राजीव गांधी की हत्या हो गई है तो अभी हम राजनीति से दूर रहेंगे, फिर भी ये कहने की बात थी कि वो राजनीति से दूर है, वो कठपुतली चाहती थी। Congress अध्यक्ष किसे बनाया गया था? सीताराम केसरी जैसे व्यक्ति को, जिसको Congress में सोनिया गांधी का बैकअप था, जो सचिन पायलट के पिता राजेश पायलट को हरा सकते हैं, जिसके खिलाफ कौन थे? शरद पवार जैसे बड़े दिग्गज नेता ये लोग, जितेंद्र प्रसाद जैसे नेता सोनिया गांधी के खिलाफ चुनाव लड़े Congress अध्यक्ष पद के लिए। लेकिन हुआ क्या कि इन लोगों ने ये देखा कि जैसे मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाने के समय की स्थिति थी, ये सीताराम केसरी को प्रधानमंत्री Congress का अध्यक्ष बनाए। अब इसके पीछे की राजनीति यही थी कि सोनिया गांधी बैकडोर पॉलिटिक्स कर रही थी, वो Congress को अपने कब्जे से बाहर नहीं जाने देना चाहती थी। मतलब डिसीजन मेकर नेहरू गांधी परिवार रहा है। Congress मतलब कोई पार्टी नहीं, बल्कि एक ऐसी कंपनी जिसका सीईओ निर्धारित है कि यही होगा, इसका मालिक कोई और नहीं हो सकता है, ऑनर वही परिवार का होगा। तब अगर Telangana में मांग हुई, वहां पर अलग स्टेट की मांग चल रही थी, आंध्र प्रदेश, अनडिवाइडेड आंध्र प्रदेश में, उस समय Congress की सरकार यहां पर, Congress की सरकार आंध्र प्रदेश में। अब डिसीजन कौन ले रहा है? सोनिया गांधी ही डिसीजन लेती थी। सुपर पीएम तो उन्हीं को बोला जाता था कि एक भी कैबिनेट का फैसला बिना सोनिया गांधी के ऑफिस से होते हुए नहीं जा सकता है। ये तो जिक्र किया है उसी समय के कैबिनेट मिनिस्टर ने, उसी समय के कई अधिकारियों ने कि मनमोहन सिंह नहीं, सोनिया गांधी लेती थी सारे फैसले। तो ऐसे समय में वहां के लोगों ने जो पोस्टर लगाए हैं उसके पीछे मकसद यही है कि या तो Congress माफी मांगे, Rahul Gandhi माफी मांगे। Congress के लिए ये पोस्टर नहीं है, क्योंकि Congress के स्थानीय लीडर का उस पोस्टर में फोटो नहीं दिया गया है, ये फोटो दिया गया Rahul Gandhi का। मतलब गांधी नेहरू परिवार उन युवाओं के हत्या का आरोपी है, दोषी है, इसलिए इसे माफी मांगना चाहिए। लेकिन दिक्कत यह है कि Rahul Gandhi कहां कहां माफी मांगे। Telangana में जाकर ये उसकी हत्या का के लिए माफी मांगे, अगर दिल्ली में रहे तो सिखों से हत्या के लिए जो जिस तरीके से हत्याएं हुई उसके लिए माफी मांगे, पंजाब में जाएं उन लोगों से माफी मांगे, और फिर बिहार में जाएं भागलपुर दंगे के लिए ये जो Congress की सरकार जिम्मेदार थी उन लोगों से माफी मांगे। ये हर जगह माफी मांगते हुए भी Rahul Gandhi का माफी खत्म नहीं हो सकता। तो इसलिए परेशानी Congress के लिए बड़ी है। Telangana में केसीआर ने एक ऐसे गेम कर दिया है जिससे वहां के लोगों का सेंटिमेंट जागा कि ये Telangana राज्य बना कैसे। तो और अगर उसमें बनाने में Congress अवरोध पैदा कर रही थी तो अल्टरनेट कौन है? अगर केसीआर के साथ रहें या फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ रहें। Congress को Telangana में एंट्री नहीं देना चाहिए, यही बवाल चल रहा है और Rahul Gandhi इसी में फंसे हुए।
बिल्कुल, परेशानियों की जिक्र करेंगे तो लिस्ट काफी लंबी है, चर्चा करते करते हम भी थक जाएंगे, लेकिन एक नई परेशानी और Rahul Gandhi के लिए खड़ी हो गई है। अब तो Rahul Gandhi के सोशल अकाउंट एक्स को ही बैन करने की बात की जा रही है।
ये बैन होना चाहिए। ऐसे Rahul Gandhi जिस तरीके का फर्जीवाड़ा फैलाते हैं सोशल मीडिया पे, और इनकी टीम के जो सोशल मीडिया हैंडल करने वाला है उसको भी अगर ये समझ नहीं आता कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट क्या होता है, चुनाव आचार संहिता क्या होती है। आप वोटर के लिए वोटिंग करने की अपील कर सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है प्रलोभन दे सकते हो। सारे लोग जितने बड़े-बड़े पॉलिटिशियन हैं वो सब वोटिंग के दिन अपील करते हैं वहां से। कुछ लोग कहते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हमेशा जो सोशल मीडिया पर आता है वो पोस्ट, उसमें वो कहते हैं लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए अपने घरों से बाहर निकलो, वोट करो।
हम्म।
वोट करने की बात अपील होती है। Rahul Gandhi क्या कर रहे हैं? वोट करो Congress के लिए, क्योंकि Congress मुफ्त की चीजें दे रही है तुम्हें। ये फ्रीबीज का प्रचार कर रहे हो वोटिंग के दिन, इसका मतलब है कि ये चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है और फिर ये उल्लंघन किए तो इसके लिए सजा मिलनी चाहिए। चुनाव आयोग के पास कंप्लेन गया है और उस कंप्लेन पर नोटिस, और फिर ये अकाउंट बंद होना चाहिए Rahul Gandhi का, केवल सोशल मीडिया का नहीं बल्कि इनका तो बैंक अकाउंट भी बंद होना चाहिए, क्योंकि हर जगह जहां वो जाते हैं ये फर्जीवाड़ा में पकड़े जाते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के।
धन्यवाद।
तो राजस्थान गए, पीएम मोदी के खिलाफ बयान दिया, उल्टा फंस गए। साथ ही राजस्थान चुनाव को लेकर घोषणा पत्र अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर शेयर किया, जो कि गलत है, उसे लेकर भी शिकायत चुनाव आयोग में की गई है। और Telangana पहुंचे तो वहां भी उन्हें भारी विरोध का सामना करना पड़ रहा है। मतलब जहां जहां Rahul Gandhi वहां वहां बवाल। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।